स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि six moles of an ideal gas performs a cycle as shown in figure. If the temperature at A 600 Kelvin, at B 800 Kelvin, at C 2200 Kelvin and at D 1200 Kelvin, the work done per cycle is approximately. देखो, अगर हम एक ऐसा ग्राफ बनाते हैं जो कि पीटी ग्राफ है, प्रेशर और टेम्परेचर का ग्राफ है, और वो ओरिजिन से ऐसे ऐसे पास हो रहा है, तो हम देख पा रहे हैं कि प्रेशर और टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है because it is a straight line passing through the origin and PV equal to nRT होता है। तो अगर P और T डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब बाकी सारा टर्म क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो इससे ये भी साबित हो रहा है कि volume is also constant. Same ऐसा ही ग्राफ मेरे को यहाँ पर भी दिखेगा जो कि A से B है और ये पास हो रहा है फ्रॉम द ओरिजिन, साथ में एक C से D है और ये भी पास हो रहा है फ्रॉम द ओरिजिन। तो हम कह सकते हैं कि A से B के लिए और C से D के लिए वॉल्यूम कांस्टेंट है। So therefore change in volume from A to B is equal to 0 because the volume is constant, isochoric process है ये। एंड जो चेंज इन वॉल्यूम होगा C से D वो भी 0 होगा। तो इससे ये अंदाज़ा लगा जा सकता है कि जब वॉल्यूम ही चेंज नहीं होगा तो वर्क डन तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि work done P delta V होता है। वर्क डन A से B जीरो हो जाएगा, वर्क डन C से D जीरो हो जाएगा। ये हम अभी निकाल के रख लेते हैं। अब हमको निकालना है वर्क डन B से C के लिए। तो वर्क डन अगर हम B से C के लिए निकालेंगे तो हम फॉर्मूला लगा सकते हैं P डेल्टा V, क्योंकि प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, तो P डेल्टा V को N R delta T भी लिख सकते हैं। So N R delta T, okay. N का वैल्यू सिक्स मोल है into R, temperature at C दिया हुआ है बाईस सौ माइनस टेम्परेचर एट बी दिया हुआ है आठ सौ, तो सिक्स आर इंटू ये कितना हो जाएगा, आठ सौ यहाँ घटा दो तो चौदह सौ हो जाएगा। तो ये आ गया तुम्हारा वर्क डन इन बी से C. Next is work done in D to A. ये भी एक आइसोबेरिक प्रोसेस है because the pressure is not changing, constant. So यहाँ पर भी हम लगा सकते हैं N R delta T, final temperature minus initial temperature. N का वैल्यू हो जाएगा six into R, temperature at A दिया हुआ है 600 और टेम्परेचर एट डी 1200, तो 600 माइनस 1200 तो six R into minus six hundred joule. Okay, तो ये आ चुका है fourteen into six, eight thousand four hundred R joule. Okay, नेक्स्ट है तुम्हारा six into six, thirty six hundred R joule. तो टोटल वर्क जो साइकिल में आएगा वो पहले ए से बी का, फिर बी से सी का, फिर सी से डी का और फिर डी से ए का। तो पूरा हमने साइकिल का निकाला, ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ए, जिसमें ए बी और सी डी का वर्क जीरो था और बी सी का वर्क हमने निकाला कितना, eight thousand four hundred. तो eight thousand four hundred R और डी से ए का निकाला हमने minus three thousand six hundred R, sorry, तो ये कितना आ गया eight thousand four hundred minus three thousand six hundred, तो four thousand eight hundred R, four thousand eight hundred R. अब ये जो आर है इसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं eight point three one four, so four thousand eight hundred into eight point three one four, तो ये आ जाएगा thirty nine nine zero seven point two joule. अब ये आंसर मेरा किलो जूल में है तो हम इसको चेंज कर देंगे थाउजेंड से डिवाइड करके, तो एक दो तीन, तो ये आ जाएगा thirty nine point nine zero seven two kilo joule, जो अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी किलो जूल है। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसमें सही हो जाएगा। Thank you so much for watching.